Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर नाइन, ठीक है, सामाजिक विज्ञान की है, एट्थ क्लास के बच्चों के लिए तेईस तारीख है, ओके। जिसमें बेटा आज हम जानेंगे भारतीय संविधान के मुख्य लक्षण दो, ठीक है, जिसमें शास संसदीय शासन पद्धति जानेंगे और शक्तियों का बंटवारा किस तरीके से होता है वो जानेंगे। तो देखो बेटा इसमें क्या होता है, संसदीय शासन पद्धति के अंदर भारत का संविधान अपने सभी नागरिकों को वोट डालने का अधिकार देता है। संविधान सभा के सदस्यों को ऐसा महसूस हुआ कि स्वतंत्रता संघर्ष ने भारतीय जनता को वयस्क मताधिकार का प्रयोग करने के योग्य बना दिया है। उन्हें विश्वास था कि इससे लोकतांत्रिक सोच और तौर तरीकों को प्रोत्साहन मिलेगा, साथ ही जाति, धर्म, लिंग और जाति, धर्म और लिंग आदि के फर्क पर भी आधारित असमानता की बेड़ियों को भी तोड़ा जा सकता है, ठीक है। तो उसने क्या किया बेटा, जब भारत का संविधान था उसने अपने सभी नागरिकों को वोट डालने का अधिकार दे दिया था, ठीक है। और संविधान सभा के सभी सदस्यों को ऐसा महसूस हुआ कि जो स्वतंत्रता संघर्ष था उसने भारतीय जनता को वयस्क मताधिकार का प्रयोग करने के योग्य भी बना दिया है, ठीक है। सबको ये पता चल गया कि कौन मतलब कि हमारे लिए अच्छा है कौन नहीं है। उन्हें विश्वास था कि इस लोकतांत्रिक सोच और तौर तरीकों को प्रोत्साहन मिलना मिलेगा, साथ ही जाति, धर्म और लिंग के आधार पर फ़र्क भी, जो फ़र्क है वो भी मतलब जिस तरीके का फ़र्क होता है वो भी दूर हो जाएगा, उसकी बेड़ियाँ जो हैं वो टूट जाएंगी, ओके। अब उसके बाद सार्वभौमिक मताधिकार का क्या मतलब है कि अपने प्रतिनिधियों के चुनाव में देश के सभी लोगों की सीधी भूमिका होना, ठीक है। मतलब कि जब भी हम कोई अपने देश के लिए कोई प्रतिनिधि चुनते हैं तो जनता का उसमें पूरा पूरा मतलब कि रोल होता है, ठीक है, तो सीधे तौर पर होता है। और और प्रतिनिधि जनता के प्रति जवाबदेह होते हैं कि मतलब अगर वो कोई कार्य नहीं करते हैं तो अगली बार जब वो चुनाव होंगे तो उनको जवाब देना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर ऐसा होता है किसी शासन प्रणाली में तो इस प्रकार की संसदीय शासन पद्धति जनता की शासन पद्धति बन जाती है, ठीक है। अब बेटा शक्तियों का बंटवारा, तो शक्तियों का बंटवारा कैसा होता है, संविधान के अनुसार राज्य के तीन अंग हैं, ठीक है। अब संविधान के अनुसार बेटा राज्य के तीन अंग है, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका, ओके। अब जिसमें बेटा देखो जैसे सांसद के कितने थे, तीन अंग होते हैं, ठीक है। कौन कौन से, राज्यसभा, लोकसभा और क्या था, राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति, ठीक है। इसी तरीके से अब राज्य के तीन अंग हैं जिसमें विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका है। विधायिका क्या करती है, विधायिका में जनता द्वारा निर्वाचित प्रतिनिधि होते हैं। तो जो विधायिका हो, विधायिका होती है बेटा, इसमें जनता द्वारा निर्वाचित प्रतिनिधि होते हैं जो कानून का निर्माण करते हैं, ठीक है। तो ये याद रखना आपको आपको कि कानून का निर्माण कौन करते हैं, विधायिका।
और बेटा जो ये कानून बने हैं तो कार्यपालिका क्या करती है? कार्यपालिका में ऐसे लोग होते हैं जो कानूनों को लागू करने और शासन चलाने का कार्य करते हैं। तो ये क्या हो गई बेटा? ये हो गई कार्यपालिका, जैसे कि जो सरकार होती है, ठीक है, वो सरकार क्या हो गई? कार्य कार्यपालिका हो गई, जो इसको चल मतलब हर जगह पर लागू कर रही है। फिर न्यायपालिका, न्याय करने वाली संस्था को न्यायपालिका कहा जाता है, जैसे सुप्रीम कोर्ट हो गया। इस, इसका कार्य कानून की सही व्याख्या करना है, ठीक है। अब बेटा देखो, ये तीन अंग तो हो गए, तो ये तीन अंगों की शक्तियाँ क्या क्या होंगी? राज्य की किसी भी शाखा द्वारा शक्तियों के दुरुपयोग को रोकने के लिए ही यह प्रावधान किया गया कि इन सभी अंगों की शक्तियाँ एक दूसरे से अलग होंगी। अब इन शक, इन सब की बेटा ऐसा नहीं है कि कोई किसी से नीचे है, सभी की शक्तियाँ बराबर है, ठीक है। शक्तियों के इस प्रकार के बंटवारे के आधार पर प्रत्येक अंग दूसरे अंग पर अंकुश लगा सकता है। अगर कोई गलती करता है तो दूसरा उसको रोक सकता है, ठीक है, या कोई गलत करता है तो उससे जवाबदेह होता है वो दूसरी शक्तियों मतलब कि दूसरे अंगों को, ठीक है। अगर एक मान लो ये कोई गलत मतलब कि कानून बनाता है कुछ भी, तो इन सबको ये जवाबदेह होता है, ठीक है। और इस तरह तीनों अंगों के बीच सत्ता का संतुलन बना रहता है। इसीलिए बेटा सभी अपना कार्य क्या करते हैं, सही ढंग से करते हैं, क्योंकि उन्हें जवाब देना पड़ता है। अब बेटा एक क्रियाकलाप है, आपको ये कंप्लीट करना है। ये स्तंभ कह दिया है और स्तंभ ख दिया है, तो इन दोनों का मिलान करना है। भारत में वोट करने के लिए न्यूनतम उम्र कितनी है बेटा? अठारह साल है, ठीक है। फिर चुनाव द्वारा चुने जाते हैं, कौन चुने जाते हैं चुनाव द्वारा? प्रतिनिधि, ठीक है। फिर बेटा आज़ादी के लिए संघर्ष जिन्होंने किया वो थे स्वतंत्रता संघर्ष कहलाया। कानून बनाने वाली संस्था जो है उसको हमने अभी कहा था क्या होती है वो विधायिका, और कानून को लागू करने वाली कार्यपालिका, ठीक है। फिर कानून को सही संग, कानून की सही व्याख्या और न्याय करने वाली संस्था न्यायपालिका होती है, ठीक है। तो अब देखो बेटा मैं क्लियर बता देती हूँ, वोट की न्यूनतम उम्र अठारह साल, जनता के द्वारा चुने वाले होते हैं प्रतिनिधि, आज़ादी के लिए स्वतंत्रता संघर्ष, कानून बनाने वाली संस्था विधायिका और कानून को लागू करने वाली कार्यपालिका, और ये न्यायपालिका होती है, ठीक है। ये आपके मैच हो जाएंगे। अब कुछ आगे के क्वेश्चन करते हैं। सार्वभौमिक मताधिकार से आप क्या समझते हैं? तो सार्वभौमिक मताधिकार क्या होता है बेटा, हमने अभी पढ़ा यहाँ पर कि सार्वभौमिक मताधिकार का मतलब है कि अपने प्रतिनिधियों के चुनाव में देश के सभी लोगों की सीधी भूमिका होना, ठीक है। ये आपका क्या है, सार्वभौमिक मताधिकार, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बेटा, संसदीय शासन पद्धति के जनता के शासन पद्धति है, ये के हटा देना, संसदीय शासन पद्धति जनता के शासन पद्धति है कैसे, तो ये कब होता है बेटा ऐसा? तो जब किसी शासन पद्धति में अपने प्रतिनिधि को चुनने के लिए देश के सभी नागरिकों को सीधे तौर पर अधिकार होता है तो, और वह प्रतिनिधि जनता के प्रति जवाबदेह होते हैं। अगर वो कोई चुन, जनता उनको चुन कर लाती है तो जब अगली बार उनको जवाब देना पड़ता है उन्होंने क्या कार्य किया उनके लिए, ठीक है। तो यह शासन पद्धति जनता की शासन पद्धति बन जाती है, ओके। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बेटा, राज्य के मुख्य अंग कौन से हैं और इनका क्या महत्व है? तो राज्य के मुख्य अंग कौन कौन से हैं बेटा?
संविधान के अनुसार राज्य के तीन अंग हैं, विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका। अब इनका महत्व क्या है? विधायिका क्या करते हैं? जनता द्वारा निर्वाचित प्रतिनिधि होते हैं जो कानून का निर्माण करते हैं। कार्यपालिका में ऐसे लोग होते हैं जो कानूनों को लागू करने और शासन चलाने का काम देखते हैं। न्यायपालिका में न्याय करने वाली संस्था और न्याय को न्यायपालिका कहा जाता है। इसका कार्य कानून को सही व्याख्या करना है। ठीक है, इसमें इतना लिख दोगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बेटा? शक्तियों का बंटवारा को स्पष्ट कीजिए कि शक्तियों का बंटवारा कैसे होता है। तो बेटा देखो, राज्य की किसी भी शाखा द्वारा शक्तियों के दुरुपयोग को रोकने के लिए यह प्रावधान ही हटा देना के लिए यह प्रावधान किया गया कि इन सभी अंगों की शक्तियों को एक दूसरे से अलग होंगी। ठीक है, और शक्तियों के इस प्रकार के बंटवारे के आधार पर प्रत्येक अंग दूसरे पर अंकुश रखता है और इस तरह तीनों अंगों के बीच संतुलन, सत्ता का संतुलन बना रहता है। इस प्रकार से शक्तियों का बंटवारा किया गया कि तीनों को बराबर शक्तियाँ दी गई, कोई भी किसी पर अंकुश लगा सकता है। ठीक है, ताकि क्या हो, राज्य के अंदर सही से शासन की व्यवस्था हो सके। ये थी बेटा आपकी आज की वर्कशीट। उम्मीद करती हूँ समझ आई होगी। अगर समझ आई हो तो इसको लाइक शेयर जरूर करना। इस वीडियो में बेटा इतनी, अपना नेक्स्ट टॉपिक हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.